और अब आपको बता दें हरतालिका तीज के बारे में। दरअसल सुहागनों और कुंवारी कन्याओं के सबसे बड़े पर्व में से एक है हरतालिका तीज। हिंदू धर्म में हरतालिका तीज का विशेष महत्व भी माना गया है। भाद्रपद शुक्ल पक्ष की तृतीया को हरतालिका तीज मनाई जाती है। बताते चले आपको कि ये जो पर्व है भगवान शिव और माता पार्वती से जुड़ा हुआ है और इस दिन भोलेनाथ और माँ पार्वती की पूजा अर्चना की जाती है। तमाम महिलाएं निर्जला व्रत रखती हैं और अपने पति की लंबी उम्र की कामना की जाती है। भगवान शिव और माता पार्वती और उनके परिवार की मिट्टी की मूर्तियां बनाकर घर में मंदिर में स्थापित की जाती है। आपको बता दें कि माता का श्रृंगार भी इस दौरान काफी खूबसूरती के साथ किया जाता है और सौभाग्यवती महिलाएं अपने सुहाग को अखंड बनाए रखने के लिए हरतालिका तीज का व्रत करती हैं, जबकि अविवाहित युवतियां मनचाहे वर की प्राप्ति के लिए इस दिन उपवास करती हैं। मान्यता यह भी है कि माता पार्वती ने ही सबसे पहले हरतालिका तीज का व्रत करके भगवान शिव को अपने पति के रूप में प्राप्त किया था। अब माता पार्वती का अनुसरण करते हुए ये तमाम महिलाएं शिव जी और मां पार्वती जैसा दाम्पत्य जीवन पाने की कामना करती हैं। तो वहीं आपको बता दें कि हरतालिका तीज नाम के पीछे ही एक खास कहानी है और इस नाम के पीछे का तर्क भद्रा मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को ये पर्व मनाया जाता है। ये एक ऐसा समय होता है जब प्रकृति अपने पूरे यौवन पर होती है और सभी ओर हरियाली ही हरियाली होती है। इस हरियाली की सुंदरता और मधुरता काफी मनमोहक होती है, जिसे देखकर हर कोई मंत्रमुग्ध हो जाता है। कहा यह भी जाता है कि माता पार्वती महादेव को अपना पति बनाना चाहती थी, इसीलिए पार्वती मां ने कठिन तपस्या की और इस तपस्या के दौरान पार्वती की सहेलियां पार्वती का हरण अर्थात उनको अगवा कर ले गई थी और इस कारण इस व्रत को हरतालिका तीज कहा जाता है। हरत शब्द उसका हरण से शब्द बना है और हरण का अर्थ होता है अपहरण करना और आलिका का अर्थ होता है सखी। इसी कारण इस तीज व्रत को हरतालिका तीज कहा जाता है। तो वही तस्वीरें आपको दिखा दें जहां पर तमाम महिलाएं हरतालिका तीज व्रत कर रही हैं और पूजन अर्चना की जा रही है। अलग-अलग विधि विधान के साथ यहाँ पर जो महिलाएं हैं देवी पार्वती और भगवान शंकर की पूजा कर रही हैं।
कि बहुत सारी डरावनी डरावनी मान्यताएँ भी हैं, जैसे कि इस दिन व्रत रखने वाली महिलाओं और युवतियों को पूरी रात जागना होता है और अगर कोई महिला व्रत के दौरान सो जाती है तो कहते हैं कि अगले जन्म में वो अजगर के रूप में जन्म लेती है। इसी प्रकार चूँकि ये निर्जला व्रत होता है और इस व्रत के दौरान अगर कोई फल खा लेता है तो वो अगले जन्म में वानर का जन्म लेता है। और क्योंकि खाने पीने का प्रतिबंध माना गया है, फिर भी अगर कोई महिला गलती से इस व्रत में शक्कर यानी चीनी का सेवन कर ले तो वो अगले जन्म में मक्खी बन जाती है।
और अब बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। खबर बरेली से है, जहाँ पर जिला अस्पताल हमेशा सुर्खियाँ बटोरता आया है और इन अस्पतालों पर योगी सरकार करोड़ों रुपए गरीब जनता के लिए खर्च कर रही है। लेकिन इसी बीच अगर इस तरह के हालात देखने को मिले तो फिर क्या कहा जाए। यहाँ पर इसे लाचारी कहें या मजबूरी, आप खुद भी तस्वीरों में देख सकते हैं। दरअसल ये नजारा है सरकारी अस्पताल का, जहाँ ये जो मरीज हैं सरकारी अस्पताल में अपने ठीक होने की कामना करते हुए आए थे, लेकिन ये जो मरीज हैं वो ठीक होने का जो आस है वो लगा रहे थे, लेकिन इस दौरान दूसरी तरफ जो देखा गया वो ये कि सरकारी अस्पताल का जो स्टाफ है यहाँ पर असंवेदनशीलता का उदाहरण बन चुका है। स्टाफ अगर इतना निर्मय हो जाए तो फिर क्या कहा जाए। अस्पताल में मरीज एंबुलेंस से स्ट्रेचर पर तीमार खुद ही उसे मरीज को उतार रहे हैं और साथ ही स्ट्रेचर खींचकर ये तीमारदार खुद ही अपने मरीज को अस्पताल के अंदर ले जाने के लिए मजबूर हैं। अब यहाँ देखिए कि स्टाफ मूकदर्शक बना खड़ा हुआ देख रहा है और ये जो तीमार है वो डरकर अपने मरीज को स्ट्रेचर पर खींचते हुए आराम से लेके जा रहा है। और ऐसे में काफी बड़े सवाल खड़े होते हैं कि आखिर ये जो स्टाफ है वो तनख्वाह किस बात के ले रहा है। अगर मरीजों को तीमारदार खुद ही अस्पताल में इस तरह से स्ट्रेचर पर ले जाने लगे तो फिर अस्पताल में ऐसे स्टाफ की क्या जरूरत है। और दूसरा बड़ा सवाल उठता है कि बरेली में इस तरह की जो अस्पताल से घटना सामने आई है और क्या कुछ यहाँ पर अनियमितताएं और व्यवस्थाओं की जांच की जानी चाहिए।
रीढ़ की हड्डी में कमी है।
हम्म?
रीढ़ की हड्डी में कमी है, पस बन गया है।
अच्छा रीढ़ की तो तो यहाँ एंबुलेंस उतारने के लिए वार्ड बॉय नहीं मिला कोई?
जी। जी नहीं।
अपने आप उतार के लेके आए हो? ऐसा क्यों?
कोई था।
और इसी खबर के साथ ही बुलेटिन में फिलहाल के लिए इतना ही। अब बने रहे हमारे साथ, देखते रहे Aaryaa News.